नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Janmanch News और मैं हूं देवेंद्र कुमार। बिहार में आपराधिक घटनाएं बढ़ती ही जा रही है। बिहार पुलिस पूरी तरह से नतमस्तक हो गई है अपराधियों के सामने। चाहे छोटू हत्याकांड हो, चाहे पंकज हत्याकांड हो, और अब नई हत्याकांड सामने आई है, वो है डोली हत्याकांड, Reel Star डोली हत्याकांड। एक ऐसी लड़की जो अपने प्रेमी के साथ पटना शहर में रहने को आती है, वो प्रेमी दुनिया भर का प्यार लुटाता है, <coughs> माफ कीजिएगा, दुनिया भर का प्यार लुटाता है, और डोली को मिलता है क्या? डोली को मिला मौत। मात्र 18 वर्षीय डोली इस दुनिया में नहीं रही। डोली वह लड़की जो सोचती थी कि सोशल मीडिया के दुनिया में मैं भी कुछ नाम करूंगी। निशांत उसे हर तरह से भरोसा देता है कि चलो पटना, मैं तुम्हें स्टार बनाऊंगा। लेकिन क्या हुआ डोली के साथ? डोली पाटलिपुत्र के सिद्धार्थनगर स्थित शांति कुंज अपार्टमेंट में उसकी लाश मिली। लाश संदिग्ध हालत में। पुलिस कहती है कि यह आत्महत्या का मामला है, लेकिन डोली के पिता कह रहे हैं कि यह आत्महत्या नहीं, निशांत और प्रशांत जो दोनों दहेज लोभी हैं, दहेज लोभी हैं, उसने हत्या किया है। सबसे पहले इस मामले को जान लीजिए आप, ये मामला है क्या? यह मामला है मधुबनी जिले के जयनगर के रहने वाली डोली का। उनके पिता का नाम है बसंत शाह। लड़का पूर्वी चंपारण के बेथनाथपुर स्थित जो मधु टोला है वहां के यह निवासी है। दोनों सोशल मीडिया पर मिलता है, दोनों में दोस्ती होती है। दोनों कहता है कि चलो पटना। ये दोनों अपना घर को त्याग कर पटना आ जाते हैं। एक साल लिव इन रिलेशनशिप में रहते हैं। दोनों में प्यार अपर सीमा तक जाता है, चरम सीमा पर जाता है। फिर दोनों शादी रचा लेता है। शादी रचाने के बाद अपने घर वालों को सूचित कर देता है कि हम दोनों ने शादी रचा ली है, अब हम दोनों एक साथ ही रहेंगे। लड़की का उम्र 18, लड़का का उम्र लगभग 20 वर्ष।
या दोनों कपल पटना में रहना शुरू करता है और तरह तरह का वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया करता था। इसी से जो अर्निंग होती थी वो अपना जीवों का उपार्जन करता था। लेकिन एक दिन हुआ क्या, डोली कहती है कि मुझे मायके जाना है। तो निशांत कहता है ठीक है, तुम मायके चली जाओ अपने भाई के साथ। डोली मायको डोली मायके जाने के लिए वो पहुंचती है गांधी मैदान, लेकिन अचानक वो सोचती है कि मैं मायके नहीं जाऊंगी। फिर वो लौट कर अपना फ्लैट आ जाती है। संजोग देखिए, उस समय निशांत घर में नहीं रहता है और कुछ समय बाद पता चलता है कि डोली ने आत्महत्या कर ली। उसकी लाश पंखा पर लटका हुआ निशांत देखता है। जब लाश को निशांत लटका हुआ देखता है तो लाश को उठाता है, वो सबसे पहले निजी अस्पताल ले जाता है अपने दो दोस्तों की मदद से। वहां पे उसे डिक्लेयर कर दिया जाता है कि ये मर चुकी है। फिर उसी बॉडी को निशांत अपने घर ले आता है। इसमें बड़ी बात यह है, आप मैं बताऊंगा, बड़ी बात यह है इस केस में कि निशांत सबसे पहले अपने मकान मालिक को सूचित नहीं करता है, जबकि मकान मालिक देख रहा होता है कि ये डोली को अपने गोदी में उठाकर ले जा रहा है। जब पूछता है कि क्या हुआ है तो निशांत बोलता है ये बीमार है, मैं हॉस्पिटल ले जा रहा हूं। फिर ये हॉस्पिटल से डेड बॉडी को लेकर आता है, फिर भी मकान मालिकिन पूछती है दरवाजे पर ही क्या हुआ, बोले बीमार है। जब निशांत को पता था कि ये मर चुकी है तो क्यों बताया क्यों नहीं। निशांत बॉडी घर ले जाता है, इतने में पुलिस आ जाती है, हॉस्पिटल वाला सूचित करता है ये घटना घटी है। Patliputra thana पहुंचती है तो पड़ताल करती है कि ये आत्महत्या हुआ है, जो दावा पुलिस कर रही है। लेकिन निशांत को लोग आज के तारीख में कहते हैं कि वो ऐसा कर ही नहीं सकता है। निशांत सच्चा लड़का है, अपने प्यार को मार नहीं सकता है। तो प्यार को नहीं मार सकता है तो उसने घर मालकिन को क्यों नहीं बताया, सच क्यों छिपाया? आज के तारीख में निशांत आरोपी है, जेल में है, सजा भी हुई नहीं है। अब ये मामला कोर्ट में चला गया है, कोर्ट में ट्रायल होगा, पूरे केस की गुत्थी को सुलझाया जाएगा, तब पता चलेगा। लेकिन इस खबर को दिखाने का उद्देश्य यह है कि पहले पंकज हत्याकांड, दूसरा छोटू हत्याकांड, अब डोली हत्याकांड, सब नवयुवक, सब कम उम्र के लोग और शिकार हो रहे हैं। बिहार में एक प्रचलन सा चल पड़ा है, किसी की हत्या कर दो और उसे आत्महत्या करार कर दो, मैटर सॉल्व। पुलिस जांच करेगी और उसके बाद हम और आप खबर को देखते रहेंगे। खबर पुरानी होगी, किसकी हत्या हुई थी, आत्महत्या होती हुई थी, हम लोग उस पर ध्यान नहीं देंगे। यह सच्चाई है।
छोटू हत्याकांड में यही हुआ है, अब तक सुलझ नहीं पाई है। लोग अभी भी दावा करते हैं कि छोटू ने आत्महत्या किया, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट कहता है कि उसकी हत्या हुई। फिर भी लोगों को लगता है कि छोटू ने आत्महत्या किया। पंकज वाला केस में ही हुआ है, पंकज के लाश को हाई टेंशन पोल पर लटका दिया गया, उसको भी कहा गया कि उसने बिजली के पोल पर लटक कर जान दे दिया। डोली हत्याकांड में डोली पंखे लटक के मर गई तो उसको भी हत्या मतलब आत्महत्या करार दे दिया गया। अब पुलिस अब यही सुलझाएगी कि हत्या हुई कि आत्महत्या। लेकिन जिसका परिवार से एक सदस्य चला गया उस पर क्या बीत रहा होगा। डोली के पिता बसंत शाह चिक चिक के कह रहे हैं कि ये जो निशांत है पैसा मांगता था, दहेज मांगता था, कि इसने दहेज मुक्त शादी किया था। तो आ, लड़की के पिता सही है या निशांत सही है? लोग तरह तरह के सवाल जवाब उठा रहे हैं कि नहीं निशांत सही है, Reel Star है, वीडियो बना बना के डालता था। अरे भैया, वीडियो बना के जो फेसबुक पर सोशल मीडिया पर डालता तो क्या हुआ, इंसान ईमानदार हो गया? अगर इंसान हजार, दस हजार, बीस हजार बांट दे तो क्या वो इंसान हो गया? क्या उसकी सच्चाई नहीं होती है? उसके पीछे स्वार्थ नहीं होता है? कोई बिना स्वार्थ का कोई किसी को मदद नहीं कर सकता, उसके पीछे कुछ ना कुछ स्वार्थ होता है। इस धरती पे ना निस्वार्थ कोई है ही नहीं। निस्वार्थ है तो उसकी हत्या कर दी जाती है या फिर वो अमर हो जाता है। या धरती पापियों से भरा हुआ है, पापी हर जगह है। अभी हम भी इंसान हैं, मेरे मन में कुछ विचार आ जाएगा, मेरे मन मस्तिष्क में कुछ बदलाव आ जाएगा, मैं भी इंसान, मैं, मैं भी पापी बन जाऊंगा। ये मानसिक है, कभी भी कुछ बदलाव आ सकता है। वही खेल निशांत ने किया, प्यार किया, प्यार किया तो अचानक क्या हो गया कि डोली घर आती है और आत्महत्या कर लेती है। जो लड़की अपना घर दुआर समाज सबको छोड़कर घर भागकर पटना आती है, आत्महत्या करने के लिए पटना आती है। आखिर अगर निशांत बेतहा प्यार कर रहा था डोली से तो डोली आत्महत्या क्यों कर ली? आप जाइए इंस्टाग्राम पे Rockstar Nishant Dolly video search कीजिए, कहां सबको लग रहा है कि डोली को डिप्रेशन है, डोली बीमार मानसिकता का है, डोली आत्महत्या करना चाह रही है। उसके वीडियोज में आपको कहीं से नहीं लगेगा कि ये आत्महत्या करने वाली है। डोली को मजबूर किया गया, प्रताड़ित किया गया, क्योंकि कोई लड़की इस तरह से आत्महत्या नहीं कर सकती है, कुछ ना कुछ वजह होती है।
निशांत बता नहीं रहा है, उसको लगता है कि मैं जो मेरे जो पब्लिक फिगर है मैं कहीं बदनाम ना हो जाऊं। निशांत शर्म करो, तुम्हारी वजह तुम्हारी वजह से एक लड़की की जान चली गई। अभी तो वो जीवन का वो खुशनुमा पल भी नहीं देखी थी, मात्र 18 साल की लड़की जो तुम्हारे भरोसे साथ पटना आई और तुमने क्या सिला दिया, बेवफाई, धोखा। आज बसंत शाह डोली के पिता गुहार लगा रहे हैं, लेकिन कोई मीडिया बंधु साथ नहीं दे रहा है। Janmanch News ने इससे पहले खबर दिखाया था आप लोगों को कि किस तरह से डोली की पटकथा लिखी गई मौत का। लोग कहते हैं कि Janmanch News झूठा खबर दिखाता है। झूठा खबर क्या दिखाता है? वो जो मर गया वो झूठा है? जो लाश लेके निशांत अप डाउन किया घर से वो झूठा है? सीसीटीवी फुटेज जाके देखिए, हमने खबर डाला है कि किस तरह से डेड बॉडी को पहले लाया जाता है घर से, हॉस्पिटल ले जाया जाता है, फिर हॉस्पिटल से घर ले पहुंचाया जाता है। इतने क्रम में बार बार घर मालकिन पूछती है उससे, बता ये क्या है? तो बोलता नहीं ये बीमार है, बीमार। अरे भाई सबको समझ में आता है, ये सीसीटीवी फुटेज से ना सब क्लियर हो जाता है। फिर भी पुलिस जांच कर रही है, आत्महत्या की हत्या ये तो वक्त बताएगा। कोर्ट में क्या होगा, कोर्ट में क्या होगा, या मामला कोर्ट में जाएगा, चार्जशीट तैयार होगा, उसमें दर्शाया जाएगा लड़की डिप्रेस्ड में आकर आत्महत्या कर ली, निशांत को कम से कम सजा होगी, फिर ये साला निशांत छूट जाएगा, फिर किसी बेटी को शिकार करेगा, फिर यही कांड करेगा। सबक कैसे मिलेगा इन लोगों को? किसी को मार देना इतना आसान है क्या? अगर आसान है तो फिर देख लीजिए कि बिहार अब क्या किस रूप में हो जा रहा है। Janmanch लगातार गरीबों का दर्द दिखाता है। आप लोगों को पसंद नहीं आती हमारी खबरें, क्योंकि हमने दर्द वेदना समस्या दिखाते हैं। जो लोग झूठा प्रचार जो हिंदू मुस्लिम करता है, लोगों को आपस में बांटता है, उसको आप प्यार लुटाते हैं, जो आपके कभी होते नहीं हैं, आपकी बातें कभी करते नहीं हैं। वो उस सिस्टम से बात करते हैं जिस सिस्टम के वो गुलाम हैं। एक तरफ वो सिस्टम की बात करते हैं, सिस्टम से लड़ना चाहते हैं, और वही व्यक्ति उस सिस्टम से जाकर चाटुकारिता करते हैं। क्या बदलाव आएगा समाज में? जो आपके मसीहा हैं, जो आपके हमदर्द हैं, वही बदल रहे हैं, वही पलट रहे हैं। इन सब खबरों को दिखाते नहीं हैं, क्योंकि इसलिए नहीं दिखा रहे हैं कि इस खबर में व्यूज नहीं है। लेकिन मैं बार बार कहता हूं, मैं व्यूज के लिए काम नहीं करता हूं। खबर पसंद करे या नापसंद करे, हमारा कर्तव्य बनता है सही चीज़ों को आप तक पहुंचाएं। मेरी कोशिश रहती है मानसिकता दर्शाने की, किस मानसिकता के पले, किस मानसिकता के तले किसी ने हत्या कर देता है और उसे आत्महत्या करार दे, दे दिया दे दिया जाता है। कुछ कमेंट आ रहे हैं, और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारी इस खबर पे कमेंट कर रहे हैं। अभी तक ना छोटू हत्याकांड सुलझ पाया, ना पंकज हत्याकांड सुलझ पाया, और अब डोली हत्याकांड सामने है। Janmanch से जुड़े रहें, मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। आपका धन्यवाद।